नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study with gyan prakash में। देखिए, इस वीडियो में हम लोग 1 जून से लेकर 5 जून यानी कि अब तक के जितने भी इंपॉर्टेंट Current affairs हैं उसको करेंगे डिस्कस। आप लोगों ने एक सवाल किया कि खंड शिक्षा अधिकारी के लिए Current affairs कब तक का पढ़ें। मैं आपको जवाब ये दूंगा कि क्योंकि ये परीक्षा 22 मार्च को होने वाली थी तो फरवरी तक का और उसके एक साल पहले से लेकर फरवरी माह तक का जितना भी इम्पोर्टेंट करंट है उसको आप लोग बहुत ही डीपली तैयार कर लीजिए। लेकिन Current affairs अब भी आप लोग प्रतिदिन देखिए, क्योंकि आगे लेखपाल भर्ती, PCS की परीक्षा, यूजीसी नेट की परीक्षा आदि परीक्षाएं होने वाली हैं और ये करंट आपकी बहुत ही हेल्प करेंगे। साथ ही साथ आपको बता दें कि Current affairs के जो वर्तमान वीडियोज होते हैं उसमें इस वर्ष और विगत वर्ष के जो Current affairs होते हैं, जैसे कि इंडेक्स हो गया या फिर कोई बड़ी घटना होती है या फिर कोई मंत्रालय बदलता है, कोई डेथ होती है, और साथ ही साथ जितने भी मिलिट्री एक्सरसाइजेज होते हैं उसकी तुलना हम पिछले वर्ष से करते हैं। तो आपका जो ओल्ड Current affairs है वो भी रिपीट होता है, रिवाइज होता है और ये आपके लिए काफ़ी अच्छी बात है। साथ ही साथ आगामी परीक्षा के लिए आपको बहुत ही अच्छा स्टडी मटेरियल मिल जाता है। तो आप लोग Current affairs को प्रतिदिन देखिए, ठीक है। और इस वीडियो की जो पीडीएफ होगी, इस लेक्चर की जो पीडीएफ होगी उसे आप हमारे Telegram channel से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। पसंद आएगा तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं इस सप्ताह जो दो महत्वपूर्ण नियुक्तियां हुई हैं उसके बारे में। तो याद रखिएगा कि एग्जिम बैंक के उप प्रबंध निदेशक के रूप में हर्षा बंगारी को नियुक्त किया गया है, हर्षा बंगारी। और F S S A I का नया सीईओ बनाया गया है अरुण सिंघल को, जिन्होंने एस जी आयंगर का स्थान लिया है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन, अल्ट्रा स्वच्छ डिसइंफेक्शन यूनिट का निर्माण किसने किया है? तो फ्रेंड्स, अल्ट्रा स्वच्छ डिसइंफेक्शन यूनिट यह एक बॉक्स है और इसमें जितने भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट होते हैं, कपड़े होते हैं और अन्य जो सामग्रियां होती हैं उसको डिसइंफेक्ट किया जाता है। और ये जो बॉक्स है उसमें एडवांस ऑक्सीडेटिव प्रोसेस का प्रयोग किया गया है, एडवांस ऑक्सीडेटिव प्रोसेस का प्रयोग किया गया है और ये डिसइंफेक्शन यूनिट बनाया गया है डीआरडीओ के द्वारा। तो याद रखिएगा डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? 1958 में हुई थी। हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। विश्व साइकिल दिवस ये प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व साइकिल दिवस तो दोस्तों यूनाइटेड नेशन ने प्रतिवर्ष 3 जून को विश्व साइकिल दिवस मनाने की घोषणा की थी 2018 में। तो 2018 से प्रतिवर्ष 3 जून को विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है।
और यह एक विडंबना ही कहिए कि विश्व साइकिल दिवस के अवसर पर यानी कि तीन जून को भारत की एक बड़ी कंपनी ने अपना अंतिम निर्माण यूनिट भी बंद कर दिया है। क्या आप बता सकते हैं कि ये कौन सी साइकिल कंपनी थी? हीरो, एवन, हरकुलिस या फिर एटलस? सही जवाब फ्रेंड्स इसका ऑप्शन डी एटलस। कर्मचारी जब तीन जून को पहुंचे, लगभग एक हज़ार कर्मचारी यहाँ पर काम कर रहे थे और जब वो तीन जून को कार्यालय में पहुंचे, फैक्ट्री पर पहुंचे, तो वहाँ पर बोर्ड लगा हुआ था कि अनिश्चित काल तक के लिए ये फैक्ट्री बंद कर दी गई है, क्योंकि जो कंपनी है वो बहुत ही वित्तीय घाटे में है, अपना जो डेली का खर्च है उसको भी निकाल नहीं पा रही है। फ्रेंड्स यहाँ पर एक बात मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा व्यक्तिगत तौर से कि जो साइकिल होती है वो पर्यावरण के लिए और स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अनुकूल सवारी है। अगर आपके पास साइकिल है तो कोई बात नहीं, अगर आपके पास साइकिल नहीं है तो एटलस की एक साइकिल खरीद लीजिए, कंपनी की भी हेल्प हो जाएगी, पर्यावरण भी स्वच्छ रहेगा और साथ ही साथ आपका जो स्वास्थ्य है वो भी और अच्छा हो जाएगा। तो तीन जून को जो है एटलस साइकिल ने अपना जो अंतिम निर्माण यूनिट है उसको अनिश्चित काल तक के लिए बंद कर दिया है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। तेलंगाना ने दो जून को अपना छठा स्थापना दिवस मनाया है। ठीक है, तेलंगाना की स्थापना यानी कि तेलंगाना का जो स्थापना दिवस होता है वो दो जून को होता है। दो हज़ार चौदह में तेलंगाना राज्य की स्थापना हुई थी। तो बताइए कि उस अधिनियम का क्या नाम है जिसे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्य को अलग किया गया? तो आप लोगों में से बहुत सारे लोग इसका जवाब देंगे राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956। तो क्या ये जवाब सही होगा? नहीं, ये गलत हो जाएगा। आपको दोस्तों याद होगा कि आंध्र प्रदेश 1953 में बना था मद्रास से अलग होकर, और ये भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। और आंध्र प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2014 के द्वारा तेलंगाना और आंध्र प्रदेश अलग हुए थे। ठीक है, तो ये जरूर याद रखिएगा। और शुरू शुरू में तेलंगाना की राजधानी क्या बनाई गई थी? हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। डेयरी किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड यानी कि केसीसी उपलब्ध कराएगा कौन सा मंत्रालय? मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्रालय, कृषि व किसान कल्याण मंत्रालय, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्रालय। क्या आप बता सकते हैं कि मत्स्य पशुपालन और डेयरी जो मंत्रालय है इसके मंत्री कौन है? तो फ्रेंड्स ये हैं गिरिराज सिंह। याद रखिएगा मंत्री हैं गिरिराज सिंह। ठीक है, गिरिराज सिंह। और इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे किस परियोजना के तहत विकसित किया जा रहा है? दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे, और इसकी जो घोषणा है वो कब हुई है? दो जून को हुई है। किसने की है? तो ये हैं केंद्रीय सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी, जिन्होंने इस नए संपर्क मार्ग की घोषणा की है। और ये जो परियोजना है वो भारत माला परियोजना के अंतर्गत विकसित की जाएगी।
भारतमाला परियोजना के बारे में क्या आप जानते हैं कि यह परियोजना कब शुरू हुई थी? तो फ्रेंड्स, ये जो भारतमाला परियोजना है इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो ये, ये है कि राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के अंतर्गत इसमें काम किया जाता है, राष्ट्रीय राजमार्गों का विकास करना। और ये परियोजना जो थी वो 31 जुलाई को शुरू हुई थी और वर्ष था 2015, तो लगभग 4 साल पुरानी परियोजना है भारतमाला परियोजना। अगला प्रश्न होगा, स्टार्टअप ब्लिंक की रिपोर्ट के अनुसार स्टार्टअप इकोसिस्टम में भारत की रैंक क्या है? सबसे पहला सवाल तो ये आएगा आपके मन में कि स्टार्टअप ब्लिंक क्या है। तो friends, Startup Blink is a global innovation mapping and research company. और जो रिपोर्ट आई है स्टार्टअप ब्लिंक के अनुसार, उसके मुताबिक स्टार्टअप इकोसिस्टम में भारत 2020 में 23वें स्थान पर है, जबकि 2019 में भारत की जो रैंक थी वो 17वीं थी। पहली रैंक किसको मिली है? पहली रैंक में यूएसए है और हमारा जो पड़ोसी देश है कौन? चाइना। चाइना की रैंक इस वर्ष है उसमें कितनी? 14वीं। ठीक है, तो ये आप जरूर याद रखिएगा। 2019 में चाइना जो था वो 13वें स्थान पर था। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं। कोविड नाइन्टीन के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए किस राज्य ने मिशन फतेह अभियान शुरू किया है? मिशन फतेह अभियान, तो ये अभियान कोविड नाइन्टीन के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए एक माह के लिए शुरू किया गया है और ये अभियान शुरू किया है पंजाब सरकार ने। ठीक है, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 9, अभी हाल ही में चैंपियन पोर्टल किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? चैंपियन पोर्टल, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, creation and harmonious application of modern processing for increasing the output and national strength, ये है चैंपियन। और इसका जो उद्देश्य है वो क्या है? तो फ्रेंड्स, चैंपियन पोर्टल इसको जो है 1 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लॉन्च किया गया है और ये लॉन्च किया गया है एम एस एम ई यानी कि सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के द्वारा। यह साइट एमएसएमई के जो छोटी इकाइयों का वन स्टॉप सोल्यूशन होगा। अच्छा, M S M E minister कौन है? तो friends, M S M E minister भी नितिन गडकरी ही हैं। ठीक है, नितिन गडकरी जो कि केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं, वही M S M E minister भी हैं। और श्री प्रताप चंद्र सारंगी ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं एम एस एम ई के। ठीक है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 पे आते हैं। भारत के पहले ओपन ऑनलाइन कोचिंग कार्यक्रम का नाम क्या है? खेल के लिए पहले ओपन ऑनलाइन कोचिंग कार्यक्रम का नाम रखा गया है खेलो इंडिया ई पाठशाला। ठीक है, खेलो इंडिया ई पाठशाला। अच्छा फ्रेंड्स, युवा मामले और खेल मंत्री कौन है? तो ये हैं किरण रिजिजू। और जनजातीय मामलों के मंत्री कौन है? अर्जुन मुंडा। तो युवा मामलों के खेल मंत्री किरण रिजिजू और जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा के द्वारा संयुक्त रूप से एक वेबिनार में इस पोर्टल को लॉन्च किया गया, ठीक है, खेलो इंडिया ई पाठशाला। तो जितने भी खिलाड़ी हैं जो टेक्निक सीखना चाहते हैं वो इस पोर्टल पर आ सकते हैं। मुद्रा ऋण के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, एक नए प्रकार का ऋण शुरू किया गया है, इसको नाम दिया गया है मुद्रा शिशु ऋण। तो मुद्रा शिशु ऋण की घोषणा सरकार ने किस तरह के उद्योगों की मदद के लिए की है? तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि मुद्रा शिशु ऋण यह योजना कुटीर और छोटे व्यवसायियों के लिए, जैसे कि फेरी वाले हैं तो वो भी इसमें ऋण जो है वो ले सकते हैं, और इसमें जो ब्याज दर है वो मात्र दो प्रतिशत, दो प्रतिशत वार्षिक रखी गई है, ठीक है। तो फेरी वालों के लिए भी इसमें पाँच हज़ार करोड़ रुपए का पैकेज दिया गया है। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा, लघु उद्योग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं। अभी हाल ही में विश्व दुग्ध दिवस यानी कि वर्ल्ड मिल्क डे मनाया गया, जिसकी थीम रखी गई थी विश्व दुग्ध दिवस की बीसवीं वर्षगांठ, ठीक है। तो याद रखिएगा थीम विश्व दुग्ध दिवस की बीसवीं वर्षगांठ। तो वर्ल्ड मिल्क डे ये भी हाल ही में कब मनाया गया? तो याद रखिएगा फ्रेंड्स एक जून को मनाया गया है विश्व दुग्ध दिवस के रूप में, यानी कि एक जून को, ठीक है। और यूनाइटेड नेशन के खाद्य और कृषि संगठन के द्वारा इस दिवस का आयोजन प्रतिवर्ष एक जून को किया जाता है। अंडमान निकोबार कमान के नए कमांडर के पद पर किसे नियुक्त किया गया? और इसका सही जवाब है लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे को। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब है, ठीक है, याद रखिएगा इसको। और अभी हाल ही में विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस, क्या आप बता सकते हैं कि विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस अभी हाल ही में कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये मनाया गया था अभी हाल ही में उनतीस मई को। दो हज़ार बीस की थीम क्या थी, ये प्रश्न यहाँ पर सही जवाब है इसका option A, gut microbiome a global perspective, ठीक है, याद रखिएगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यह दिवस विश्व गैस्ट्रो एंट्रोलॉजी संगठन द्वारा डब्ल्यू जी ओ फाउंडेशन के सहयोग से मनाया जाता है, ठीक है। और इस लेक्चर की पीडीएफ भी आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। लेक्चर की पीडीएफ के लिए आपको हमारा Telegram channel ज्वाइन करना होगा। किस भारतीय एनजीओ को विश्व तंबाकू निषेध दिवस अवार्ड दो हज़ार बीस से सम्मानित किया गया? तो शॉर्ट फॉर्म में इसे सीड्स कहा जाता है, ठीक है, एस ई ई डी एस यानी कि socio economic and social development society. इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है और इसको विश्व तंबाकू निषेध दिवस अवार्ड दो हज़ार बीस से सम्मानित किया गया है।
अच्छा, क्या आप बता सकते हैं कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस अवार्ड ये जो है, मतलब विश्व तंबाकू निषेध दिवस ये कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स 31 मई को प्रतिवर्ष, 31 मई को प्रतिवर्ष विश्व तंबाकू निषेध दिवस के रूप में मनाया जाता है। और 2020 की जो थीम रही ये रही protecting youth from industry manipulation and preventing them from tobacco and nicotine use. Friends, आप लोगों को मैं एक टेक्निक बताना चाहता हूँ कि जो भी लेक्चर आप सुनते हैं, एक बार आपने देख लिया, उसे 24 घंटे के अंदर आप दोहराया जरूर करें और इसके लिए हेडफोन लगा लिया करिए या वैसे ही जब आप आराम कर रहे हो तो प्ले करके बगल में रख दिया करें और जो ऑडियो है उसको केवल सुन लिया करें, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि आपका रिवीजन हो जाएगा बहुत अच्छे तरीके से और जो फैक्ट होंगे वो लंबे समय तक आपके दिमाग में बने रहेंगे। और इसी के साथ ये जो लेक्चर है यहीं पर समाप्त होता है। पीडीएफ डाउनलोड करना मत भूलिएगा, जो कि आपको मिलेगा study with gyan prakash पर इस वीडियो लेक्चर के लगभग छः घंटे के बाद। Thank you so much for listening और वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Have a great day. जय हिंद। God bless you all.